सर्दियाँ आ गई हैं, लेकिन सर्दियों में हमारी स्किन की हालत इतनी ख़राब हो गई, हमारा फेस जो है ना वो फटने लगा है। मतलब हमारे फेस पर ड्राइनेस बहुत ज़्यादा आ गई है और इसका कोई सोल्यूशन भी नहीं मिल रहा। एक सोल्यूशन है कि हम एक कोई मास्क लगाए, हाइड्रेटिंग मास्क, जैसे हमारे फेस पे जितना भी पानी की कमी है, जिसकी वजह से हमारा फेस फट रहा है, उसकी वजह से मतलब मास्क लगाने से, यूज़ करने से हमारा फेस बहुत अच्छा हो जाए। लेकिन अगर हम market में मास्क लेने जाते हैं फेस के लिए तो बहुत ही ज़्यादा महँगा, हंड्रेड से रेट चालू है मास्क का। तो ऐसे हम क्या करें, जब हम अपना महँगा मास्क अफोर्ड नहीं कर सकते हैं अपने फेस पे, तो हम करें क्या? तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ जो आपको ना महँगा मास्क खरीदने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ने वाली है। अब बहुत ही कम रुपयों में, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब बहुत सस्ते में आप जो अपने लिए फेस मास्क बना सकते हो, हाइड्रेटिंग फेस मास्क, जिससे कि आपका फेस पे जितनी भी ड्राइनेस की कंप्लेन है ना आपकी, सारी की सारी खत्म होने वाली है। तो ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए चलिए हम चलते हैं अपने फेस मास्क की तरफ, मतलब कि हाइड्रेटिंग मास्क हम बनाते हैं आज अपने लिए। जो सीरम वाला मास्क आता है ना, जो अपने फेस पे लगाओ पंद्रह बीस मिनट के लिए, उसके बाद जो हमारे फेस में बहुत ज़्यादा प्लम्प आता है, मतलब भरा भरा सा अच्छा सा लगता है, ये नहीं कि हमारा फेस ड्राइनेस है। उससे पहले चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि मेरी सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे, नोटिफिकेशन में ही आपको मेरी सब पहली वीडियो मिल जाएगी। बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। तो चलिए चलते हैं हम अपनी रेमेडी की तरफ और रेमेडी बनाते हैं हम अपने फेस के लिए। और कुछ लोगों को नहीं पता कि हाइड्रेटिंग मास्क क्या होता है हमारे फेस के लिए, तो स्क्रीनशॉट मिलेगा तो मतलब मैं लगा दूंगी साइड में, आप देख लेना कि मतलब किस तरीके का होता है।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने किचन से खाली प्लेट लेके आनी है। उसमें ना आपको आधा चम्मच के करीब ना एलोवेरा जेल डालना है, चाहे market वाला हो या फिर नेचुरल हो, आपके पास जो अवेलेबल हो आप डाल दीजिए। साथ ही उसमें ना आपको दो चम्मच के करीब गुलाब जल और आधा ढक्कन के करीब पानी डालना है और इन सबको ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। पहले इसमें एक चीज़ और डालेगी, लेकिन पहले आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। और ध्यान रखना कि हमें ना इसे प्लेट में ही बनाना है, हमें किसी कटोरी वगैरह में नहीं बनानी है। और जैसा कि मैंने कहा था, मिक्स होने के बाद एक चीज़ और डलेगी, तो वो है ये है इवियन का है 400 वाला, मतलब विटामिन ई की गोली कहते हैं इसे। किसी भी मेडिकल शॉप पे ये आराम से मिल जाएगी आपको, बहुत 20 से 25 रुपये में शायद मिल जाती है। आप ले आना, विटामिन ई की गोली बोलोगे आपको ये खुद दे देगा। इसमें एक हल्का सा बॉबी पिन से छेद कर देना, फिर इसका जितना भी ऑयल होता है ना वो सारा निकाल देना। मेरे पास चाकू ही पड़ा था, मैंने उससे ही मतलब इसमें छेद करके सारा जितना इसका ऑयल है ना सारा इसको इसमें हमें डाल देना है। और then फिर इसको हमें एक बार और अच्छे से मिक्स करना, बिल्कुल बढ़िया वाला मिक्स करना है इसे। फिर आप देखोगे कि जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, तो जैसे market वाला जो serum mask आता है ना अपने फेस पे अप्लाई करने के लिए, sheet mask कहते हैं एक्चुअली उसे, मुझे अब याद आया, sheet mask कहते हैं जो हम अपने फेस पे अप्लाई करते हैं, सेम ये उसका सीरम बन जाएगा। तो अब हमारा सीरम तो तैयार हो गया। अब इसे हमें अपने फेस पे लगाने के लिए ना ज़रूरत पड़ेगी एक टिश्यू पेपर की, तभी तो ये हमारा पूरा sheet mask बनेगा। मैंने इसे चार बार फोल्ड कर दिया है, जो मेरे फेस के हिसाब से सही है, मतलब आ जाएगा। तो आपको सेम ऐसे ही करना है। आपके पास अगर टिश्यू पेपर है तो आप उसका यूज़ कर लीजिए, नहीं है तो आप कोई कॉटन की हैंकी होगी आपके पास, रुमाल, वो ले लीजिए या फिर कोई साफ़ कॉटन का कपड़ा तो उसे यूज़ कर लीजिए। और उसके बाद ना उस सीरम के अंदर आपको इस टिश्यू पेपर को अच्छे से डाल देना, जितना भी उसका सीरम होगा ना ये टिश्यू पेपर उसे सोक कर लेगा। और उसे हल्का सा निचोड़ने के बाद में, एकदम हल्के हाथों से निचोड़ने के बाद में ना अपने फेस पे से अप्लाई कर लेना, मतलब जैसे कि मैंने अभी किया है वैसे ही आपको रखना है। तो ये बहुत ही अच्छे से सेम market जैसा सीरम बन जाएगा, मतलब फेस मास्क sheet mask जो भी है वो बन जाएगा आपके फेस के लिए। लेकिन एक बात का मैं बता दूं आपको, मैंने जैसे लगाया ना तो मुझे थोड़ी मतलब पूरे तरीके से ये बंद था, मतलब चिपक गया था एकदम अच्छे से फेस पे। जो market वाला होता है ना उसमें देखा आई के पास में और लिप्स के पास में कटे होते हैं, तो वो चीज़ इसमें नहीं थी, मतलब गैप नहीं था, तो सांस लेने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो नोज़ के पास से मैंने इस पेपर को थोड़ा सा फाड़ दिया है, मतलब नाक के पास से थोड़ा सा फाड़ दिया, जिससे कि मतलब मुझे सांस लेने में दिक्कत ना हो। तो आप भी ऐसा करना। और मैंने ना इसे सिर्फ अपने चेहरे पे 20 से 25 मिनट के लिए ही रखा है, आप भी इतनी देर रख सकते हैं। और देखना जितना आपको मतलब market वाला sheet mask में एक्सपीरियंस होता है ना, सेम ये वैसा ही होगा। आपके फेस पे सीरम जो बचा होगा ना उसे आप उससे अपने फेस पे मसाज कर लीजिएगा, नेक के पास भी कर लीजिएगा, अपने मतलब अंडर आई के पास अच्छे से मसाज कर लीजिए। सेम मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, ये सेम वैसा ही वर्क करता है जैसे कि market वाला करता है। और आप मेरे फेस पे ग्लो देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लो आया है। अगर आपको मतलब मतलब बता नहीं सकते, आप देख सकते हैं कितना अच्छा शाइनिंग सा ग्लो आया है। और मेरी आप लोगों से एक शिकायत है, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर कुछ सवाल पूछे कीजिए। अगर आपको किसी और चीज़ के बारे में जानना है तो उसके बारे में भी कुछ सवाल पूछे, जिससे कि मैं आपको उसके बारे में जानकारियाँ दे पाऊँ। तो अभी के लिए चलती हूँ मैं, बाय बाय, और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और कमेंट में आपको अगर किसी और चीज़ के बारे में जानना है तो ज़रूर पूछिएगा।